दो भाईयों में गाई का बटवारा ये कहानी है लखीमपुर गाउं में रहने वाले दो भाई गोपाल और किशन की माता पिता की मौत के बाद दो भाईयों ने आपस में बटवारा कर लिया घर के दो टुकडे हो गए लेकिन उनके पास एक गाई थी अब दोनों भाईयों ने एक गाई का बटवारा किस तरह से किया और बटवारे के बाद क्या हुआ चलिए देखते हैं लखीमपुर गाउं में गोपाल और किशन दो भाई रहते थे उनकी मा का देहान तो पहले ही हो चुका था कुछ दिनों पहले पिता नथुलाल भी चल बसे थे गोपाल और किशन दोनों भाईयों की शादी हो चुकी थी लेकिन दोनों की बीवियों की आपस में नहीं बनती थी गोपाल की पतनी चंदा और किशन की पतनी चमेली में अकसर लड़ाईयां होती रहती थी चंदा बड़ी थी इसलिए वो चमेली को अपने जेठानी होने का रौब दिखाती थी और उसी से घर के सारे काम करवाती थी दोनु भाईयों के पास एक गाय थी जिसका नाम जमुना था चमेली, अभी तक खाना नहीं बनाय तुने? और ये जमुना क्यों चिला रही है? देख, गोबर तो नहीं कर दिया उसने एक काम ठीक से नहीं होता तुझसे काम की नाकाज की दुश्मन अनाज की ये क्या बोल रही हो दीदी? जरा जबान संभाल कर बात करो अरे मैं बड़ी हूँ, जो चाहे वो बोलूँगी तुझे वाई करना पड़ेगा जो मैं बोलूँगी ये घर तेरे भाईया चलाते है खेत पर तो सारा दिन मेरा पती खटता है भाईया तो खेत पर जाकर चार पाई पर सो जाते है मुझे सब पता है, जादा दिन चलेगा नहीं ये सब मैं बता रही हूँ बड़ी जबान चल रही है तेरी, अभी बताती हूँ तुझे रुक और दोनों और तो में हाथ हपाई होने लग जाती है अपनी अपनी बीवियों को लड़ता देख दोनों भाई भाग खड़े होते है इस तरह से तो नहीं चलेगा किशन, हमें कुछ करना पड़ेगा बात तो सही कह रहे हो भाईया, लेकिन हम क्या कर सकते है बटवारा, या बटवारा लेकिन इसके अलावा और कोई चारा नहीं है दोनों लोगाईया ऐसे ही लड़ती रहेंगी तो हमें एक दिन हाट अटेक आ जाएगा किशन गोपाल की बात मान लेता है पंचायत बुलाई जाती है और गाउं के मुखिया चमनलाल के सामने दोनों भाईयों के बीच बटवारा हो जाता है घर के बीचों बीच एक दिवार खड़ी हो जाती है चलो भाई, हो गया बटवारा, अब दोनों भाई शान्ती से रहो ऐसे कैसे हो गया बटवारा गाय का बटवारा भी तो करो अ लेकिन गाय तो तुम दोनों के पास एक ही है एक गाय को दो हिस्सों में कैसे बाटो के और वो रहेगी किस के पास तभी गोपाल की पतनी चंदा गोपाल के कान में कुछ फुस फुस आती है मुखिया जी ये गाय एक महीने मेरे पास रहेगी और एक महीने किशन के पास मैं बड़ा हूँ इसलिए सबसे पहले गाय मेरे पास रहेगी ठीक है दोनों भाई राजी हो तो मुझे क्या दिक्कत किशन बड़े भाई की बात मान लेता है और शर्ट के मुताबिक गाय जमुना को बड़ा भाई गोपाल अपने घर ले जाता है जमुना काफी दो धारु गाय थी वो देखने में जितनी सुन्दर थी उतनी ही रिष्ट पुष्ट भी थी जमुना का दूद पूरे गाउं में मशूर था अरे गोपाल भाईया अच्छा किया जमुना को तुम ले आए ये लो बालती और दो किलो दूद कर दो हमारे घर के बच्चे तो जमुना का दूध ही पसंद करते हैं कहते हैं जमुना का दूध बहुत गाड़ा और स्वादिश्ट होता है हाँ हाँ अभी लो भाईया दो किलो दूध अब सुबह शाम गोपाल के घर के बाहर ग्रामनों की लाइन लगी रहती थी गोपाल जमुना के दूध की दही जमाता और मिठाईया बनाता उसकी मिठाईया पूरा गाउं खरीत कर बड़े चाप से खाता ये सब देखकर किशन की पतनी चमेली जलने लगी देखो जी गोपाल भाया तो पैसो में खेल रहे हैं और पूरे गाउं में दूध की नदियां बहा रहे हैं तू परिशान क्यों होती है चमेली बस एक महिने की बात है अगले महिने जमुना के दूध की नदियां हम बहाएंगे गोपाल और उसकी पतनी चंदा जमुना की बहुत सेवा करते चंदा रोज सुबा सुबा जमुना का गोबर साब करके उसे नहला देती जमुना के आसपास भी वो साबसफाई का बहुत ध्यान रखती जमुना को मकी मच्छर से बचाने के लिए वो गौशाला में रोज धूब जला दी गोपाल जमुना को बड़े प्यार से चारा खिलाता खा भर पेड चारा खा ये ले तेरे लिए गोड और खली भी लाया हूँ खूब खा जी भर के खा दोनों पती पत्नी का प्यार देखकर जमुना भी उनसे बहुत खुश थी इसी तरह एक एक करके दिन बीद गय और एक महीना बीद गया अगले महीने की एक तारीक को किशन अपने बड़े भाई गोपाल के घर आया भाई किशन, कैसे हो? मैं तो ठीक हूँ भाईया, आप कैसे है? तभी पीछे से किशन की पत्नी चमीली वहां आ जाती है और किशन से कहती है सिधे-सिधे काम की बात क्यों नहीं करते कि जमुना को लेने आये हो? चमीली ये बात इतनी जोड से बोलती है कि गोपाल सुन लेता है हाँ हाँ भाई किशन, जमुना को ले जाओ, अब एक महिने के लिए जमुना तुम्हारे पास रहेगी गोपाल के इतना कहते ही, चमेली जटपट यमुना को खूटे से अलग कर देती है और अपने घर ले जाती है किशन के घर में जमुना के लिए कोई गोशाला नहीं था इसलिए चमेली घर के दरवाजे पर ही खूटा गाड़ कर यमुना को वहाँ बान देती है सुबह से शाम हो जाती है लेकिन जमुना को कुछ भी खाने को नहीं मिला रात में जमुना भूग से तडप कर आवाजे लगा रही थी, तब किशन उसे चारा डालने के लिए जाता है तब ही चमेली वहाँ आ जाती है ये क्या कर रहे हो देख नहीं रही हो, जमुना को भूग लगी है, तुमने इसे चारा नहीं डाला ना मैं चारा डालूँगी और ना तुम्हें चारा डालने दूगी लेकिन जमुना से तेरी क्या दुश्मनी है दुश्मनी जमुना से नहीं तुम्हारे भाई और भावी से है पूरे महीने तो उन लोगों ने जमुना के दूद के बहुत मज़े उड़ाए है दूद दहियों और मिठाईयां बेज कर खुब पैसा कमाया है लेकिन अब मैं ऐसा नहीं होने दूँगी जमुना की हालत तो मैं ऐसी कर दूँगी कि ये किसी काम के नहीं रहेगी तुम इंसानों का गुस्सा इस पेजुबान जानवर पर निकालोगी तो क्या करूँ तुम्हारे भाई और भावी से जाकर लड़ू नहीं नहीं तुम भाईया और भावी से कुछ मत कहना दो भाईयों के जगडे में बेचारी जमुना पिसने लगी जमेली ना तो जमुना को चारा डालती और ना ही उसका गोबर साप करती और ना ही उसकी सापसफाई का ध्यान ही रखती बिचारी जमुना के आसपास गंदगी फैल गई मच्छर और मक्हियां उसका जीना हराम करने लगे भूग प्यास से परिशान यमुना दिन भर चिलाती रहती ग्रामिनों को दया आ जाती तो कभी कोई दो रोटी डाल जाता जिसे खा कर जमुना थोड़ी देर के लिए शान्त हो जाती लेकिन अगले ही पल फिर भूग से बिलबिला उटती जमुना की अहालत गोपाल और चंदा से देखी नहीं जा रहे थी सुनिये जी आप देख रहे हैं न किशन और चमीली ने जमुना की क्या अहालत करती है मुझसे जमुना की अहालत देखी नहीं जाती उनसे कहो कि अगर जमुना संभाली नहीं जाती तो हमें दे दे दुख देखा नहीं जा रहा हो था। वो किसी तरह से चल पा रही थी। गोपाल जमुना को अपने घर ले आया। एक महिने में क्या से क्या बना दिया हमारी जमुना को। चंदा ने जमुना को नहला धुला कर साफ किया और चारा डाला। बेचारी जमुना ठीक से खड़ी भी नहीं हो पा रही थी। सुनिये जी मुझे लगता है कि जमुना की तब्यत खराब है ये तो खड़ी भी नहीं हो सकती है जमुना ने दूद देना भी बंद कर दिया है गोपाल डॉक्टर को बुला कर लाता है गोपाल और चंदा ने जमुना की खूप सेवा की लेकिन जमुना पहले की तरह स्वस्थ नहीं हो पाई हमारी जमुना का क्या हाल कर दिया इनका सायों ने चंदा की बात सुनकर गोपाल को एक उपाय सूचा वो जमुना को खूटे से अलग करके अपने साथ कहीं ले जाने लगा जमुना ठीक से चलने ही पा रहा था तो गोपाल उसे डंडे से मारने लगा तभी वहाँ से मुखिया चमनलाल गुजर रहे थे अरे गोपाल जमुना को डंडे क्यों मार रहे हो ये तो पहले ही अदमरी हो गई है तुम्हारे माता पिता ने इसे अपने बच्चों की तरह पाला है और तुम दोनों भाईयों ने इसकी ये हालत कर दी हमारे बीच में ना पड़ो चाचा जी जमुना अब किसी काम की नहीं रही मैं इसे बेचने के लिए ले जा रहा हूँ कहां बेचोगे इसे इसे अब कौन खरीदेगा कसाई के हाथों बेच दूँगा जीते जीतो अब ये किसी काम ना आएगी मर के तो काम आएगी मुख्या चमनलाल चिलाने लगे राम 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 ऐसे कैसे कसाई को बेच दोगे इसका बटवारा मैंने करवाया था अब इस बात का फैसला मैं भी करूँगा वो भी पंचायत के सामने अगले दिन पंचायद बुलाई गई दोनों भाई अपनी अपनी पत्नियों के साथ पंचायद के सामने हाजिर हुए आतो गोपाल तुम जमुना को कसाई के हाथों क्यों बेशना चाहते हो ये गाय तुम्हारे माता पिता की आखरी निशानी है लेकिन मेरे छोटे भाई ने ये बात नहीं समझी कि जमुना हमारे माता पिता की आखरी निशानी है ये महीना पूरा होते ही जमुना को अगले महीने कसाई के पास जाना है जो उसे तिल तिल कर मौत देगा जमुना रोज भूख से तडब तडब कर मिरेगी इससे तो अच्छा है कि जमुना एक बार में ही मर जाए इतना कहते ही गोपाल फूट फूट करोने लगता है गोपाल की बात सुनकर छोटे भाई किशन को उसकी गलती का एहसास होता है कि उसने क्यों नहीं अपनी पत्नी चमीली को जमुना के साथ बुरा करने से रोका किशन और चमीली दोनों ही बहुत शर्मिंदा होते है भाईया मुझे माफ कर दो गलती मेरी है मैं भूल गया था कि गौम आता होती है और जमुना को तो हमने हमेशा अपने घर की लक्षमी माना है मैं जमुना को अपने साथ लेकर गया था सारी उसकी जिम्मेदारी मेरी थी मैं अपनी जिम्मेदारी नहीं निभा पाया जमुना की इस हालत का जिम्मेदार मैं हूँ हमने आपसी जगणे में एक बेजुबान के साथ बुरा बरताफ किया आज से जमूना हम दोनों की है जमूना का बटवारा नहीं होगा मैं तो कहता हूँ कि हमारे घर का ही बटवारा नहीं होगा हम एक साथ रहेंगे और जिन्हें ये मनजूर नहीं वो हमें छोड़ कर जा सकता है ऐसा कहकर किशन ने अपनी पतनी चमेली की तरफ देखा चमेली किशन का इशारा समझ गए पंचायत के सामने दोनों भाई एक दूसरे के गले मिले और हमेशा साथ रहने का वादा किया घर के बीचों बीच बनी दिवार उसी दिन तोड़ दी गई अब जमुना का खयाल दोनों भाई मिलकर रखने लगे चंदा और चमेली को भी समझ आ गया था कि अब उनकी दाल नहीं गलने वाली है जमुना ने दोनों भाईयों को फिर से मिला दिया था जमुना का स्वास्त धीरे धीरे ठीक होने लगा और वो पहले की तरह चमकने लगी